हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज है साल की आखिरी एकादशी, मोक्षदा एकादशी। तो मेरा रहता है उपवास। तो आज मेरे व्रत होने के कारण मैं इस वीडियो में आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगी। जैसा कि एकादशी का व्रत हम सभी रखते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं कि अगर हम अशुद्ध हो गए तो हम अपना व्रत कैसे करें। और ये सवाल जो है आपके सिर्फ एकादशी व्रत को लेकर ही नहीं, हर उस व्रत को लेकर आते हैं जो हम करते हैं। तो मुझसे भी एक सवाल ऐसा ही पूछा, तो मैंने सोचा मैं आपको इसका जवाब दे दूं। मैं आज अपनी एकादशी की पूजा नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं अशुद्ध हूँ। तो ऐसी अवस्था में मैंने अपने एकादशी के व्रत को यानी मोक्षदा एकादशी के व्रत को कैसे पूर्ण किया ये मैं आपको बताती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो अगर आपके घर में किसी का व्रत उपवास रहता है और किसी महिला का, और अगर वो उस समय मासिक धर्म के दौरान अशुद्ध हो जाती है तो कोशिश ये कीजिए कि घर में कोई और सदस्य हो उससे पूजा करवा लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि उसी विधि से कराइए जिस विधि से आप करते हैं, उनसे सामान्य पूजा करा लीजिए और आप मानसिक रूप से पूरे दिन व्रत कीजिए। तो मैं व्रत करती हूँ, तो आज मैंने अपने हस्बैंड से पूजा करवाई है। उन्होंने एकादशी का विधि विधान पूजा नहीं किया है, उन्होंने सामान्य पूजा की है, दीपक प्रज्वलित किया है, भोग लगाया है और साथ में यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने धूप दीप करके चालीसा वगैरह पढ़ ली है। और क्योंकि मैं व्रत हूँ तो मैं पूरे दिन व्रत को रखूंगी, मानसिक रूप से प्रभु का नाम जपूंगी। और हाँ, मैंने कथा ज़रूर उनसे एकादशी की सुन ली है क्योंकि कथा श्रवण मात्र से ही काफ़ी फल प्राप्त हो जाता है। इसके अलावा अगर आप कोई संकल्पित व्रत करते हो, जैसे कि कोई गिनती का व्रत आपने किया है कि आप सोलह रखने चाह रहे हो किसी चीज़ का, जैसे बृहस्पतिवार का है, मंगल का है, तो उसमें भी यही होता है कि आप व्रत करें और उस दिन पूजा अगर आप नहीं कर सकते हो तो किसी और से सामान्य पूजा करवा लें। और अगर सामान्य पूजा करने वाला भी कोई नहीं है तो उस दिन कोई पूजा ना करें, चुपचाप बस मानसिक रूप से व्रत को धारण करें। और अगर वो गिनती का है तो गिनती में उस दिन के व्रत को काउंट ना करें। तो ये तरीका होता है हमारे कल्चर में व्रत को पूर्ण करने का। तो चलिए आज मैं आपको व्रत की कथा भी सुना देती हूँ। मोक्षदा एकादशी व्रत के अनुसार युधिष्ठिर जी बोले, हे भगवान श्री कृष्ण, आप मुझे 26 एकादशियों का नाम, व्रत की विधि बतलाइए तथा किस देवता का पूजन करना चाहिए यह भी कहिए। भगवान जी बोले, मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम मोक्षदा है। यथा नाम तथा गुण अर्थात मोक्ष देने वाला व्रत है। बारह मासों में मैं मार्गशीर्ष को उत्तम मानता हूँ। यह गीता में अर्जुन से यह कह चुका हूँ। इससे कृष्ण पक्ष की एकादशी से प्रेम उत्पन्न होता है और शुक्ल पक्ष का व्रत मोक्ष का दाता है। इस व्रत में दामोदर भगवान का पूजन करना चाहिए। आज व्रतधारियों को भगवान से मेरी उखल बंधन लीला का श्रवण करना योग्य है। अब मोक्षदा एकादशी की पौराणिक कथा सुनाता हूँ। प्राचीन गोकुल नगर में वैखानस नाम का एक राजा धर्मात्मा और भक्त था। उसने रात्रि को स्वप्न में अपने पूज्य पिताजी को नर्क भोगते हुए देखा। प्रातःकाल ज्योतिषी वेदपाठी ब्राह्मणों से पूछने लगा कि मेरे पिता का उद्धार कैसे होगा। ब्राह्मण बोले, यहाँ समीप में पर्वत ऋषि का आश्रम है, उसकी शरणागत से आपके पिता शीघ्र ही स्वर्ग को चले जाएंगे। राजा पर्वत मुनि की शरण में गया, दंडवत करके कहने लगा, मुझे रात्रि को स्वप्न में पिता का दर्शन हुआ, वह बेचारे यमदूतों के हाथ से दंड पा रहे हैं। आप अपने योग बल से बतलाइए, उनकी मुक्ति किस साधन से शीघ्र होगी। मुनि ने विचार कर कहा कि और धर्म कर्म सब देरी से फल देने वाले हैं, शीघ्र वरदाता तो केवल शंकर जी प्रसिद्ध हैं, परंतु उनको प्रसन्न करने में देर अवश्य लग जाएगी, परंतु तब तक तेरे पिता की दुर्गत हो जाएगी। इस कारण सबसे सुगम और शीघ्र फलदाता मोक्षदा एकादशी का व्रत है। उसे विधि संयुक्त परिवार सहित करके पिता को संकल्प कर दो, निश्चय ही उसकी मुक्ति होगी। राजा ने कुटुंब सहित मोक्षदा एकादशी का व्रत करके फल पिता को अर्पण कर दिया। उसके प्रभाव से वह स्वर्ग को चला गया। जाते हुए पुत्र से बोला, अब मैं परम धाम को जा रहा हूँ। श्रद्धा भक्ति से जो मोक्षदा एकादशी का महात्म्य सुनता है उसे वाजपेय यज्ञ का फल मिलता है। तो अपना ध्यान रखिए। जय श्री कृष्ण।